नमस्कार साथियो न्यूज क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं अंतराश्चे समझोते जब तूटते हैं तो दुनिया पर क्या प्रभापड़ता है यह जानना है तो चलिए अमेरिका इरान न्यूकेलियर डिल की तरफ पहले इस डिल को अमेरिका ने तोड़ा अब इरान भी से तोड़ने के तरफ आगे बढ़ रहा है उसका कहना है कि 300 किलियर ग्राम इरोरियम इनरिट से वा आगे की तरफ जाएगा इस पर बाचित करने के लिए हमारे साथ हैं प्रभीर तो अखबारों में ये दिखाई दे रहा है कि इरान ने न्यूकेलियर डिल तोड़ा जबकि सुरुआत अमेरिका की तरफ से हुई तो फिरसे एक बार समझा जाए कि न्यूकेलियर डिल क्या था और किस तरीके से इसको दिखाय जा रहा है देखे न्यूक्लियर डील जो हुआ था ये 2015 में हुआ था ओबामा एड्मिनिस्ट्रेशन के वक्त पे उस वक्त ये था कि एरान उनका जो एंडिश्ट उरेनियम है लो एंडिश्ट उरेनियम है इसे बॉम नहीं बन सकता पर ये आपके दूसरे चीजों में लगता है बिजली पैदा करने में लगता है और भी इसके अलग उपयोग है तो ये दस हजार केजी लो एंडिश्ट उरेनियम उस वक्त इरान के पास था उन्हेंने उसका 98 प्रतिशत उरेनियम जो था उन्होंने बाहर भेज दिया था रश्या के पास भेज दिया था जो रश्या अपने था कि इरान के उपर जो एकनॉमिक सैंक्शन्स थे जिसने जो अमरीका ने लागू किया था दूसरे कुछ देशों ने उनके साथ मिलके उन पर लागू किया था वो सब सैंक्शन्स हटाए जाएंगे और इरान के करीब 100 बिलियन डॉलर अमरीका के पास जब्द था अमरीका ने इरानी प्रापर्टी से लेकर बैंक अकाउन में पैसे जब्द कर लिये थे तो वो बात वो जो है उनको वापस दी जाएगी कुछ चीजों को वापस दिया गया है पर अभी भी कुछ जब्द है और यह भी है कि एकनॉमिक सैंक्शन्स फिर अमरीका ने उन पर लागू क कि ट्रॉम्प ने करीब बारा महीना पहले वो ड्यूक्लियर डील से अपने आप को नहीं मानते हैं जब उन्होंने हटा लिया तो जो सैंक्शन्स लगा है एरां पे अमरीका क्या और किसी देश के दी दूसरे देश़वे इसको मुखाल्फत किया इस चीज का जो सैंक्शन् इरान जो अपना इंडिश्ट यूरेनियम जो तीन सो केजी स्टॉक पाइल से जब ज्यादा होता था पहले बाहर भेज देता था अब वो भेजने में असमर्थ है और इन्होंने तभी भी कहा था जब उन्होंने दोहजार पन्रह में इस एग्रिमेंट को दस्तखत किया था त हम अगर हमारे पर नुक्लियर सैंक्शन लगते हैं तो यह लिमिट जो तीन सो केजी के है इसको हम अब्जर नहीं करेंगे तो एग्रिमेंट के अंदर भी यह लिखित है तो यह कहना इरान ने कोई चुकती तोड़ा है ट्रीटी तोड़ा है यह गलत होगा इरान बलकि बार इरान पर लगा है उसका विरोत करें जब दूसरे मुलकों ने नहीं किया तब उन्होंने आखिर कहा कि अब जो है हमारे उपर जो सैंक्शन लग रहा है उसके खिलाफ हम यह तीन सो केजी के लिमिट हम नहीं अब्जर्ट कर पाएंगे यह भी है इरान खटा था अमरीका इस चुकती से दिकल गया था करीब बारा महिना पहले पर सिर्फ दो महिना पहले इन्होंने नुक्लियर एक्सपोर्ट पे इरान के नुक्लियर एक्सपोर्ट पे उन्होंने सैंक्शन लगाया था जिसके वजह से इरान इसको एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा है तो यह भी ना सम जो पहले उसको बाहर भेज देते थे वो आप भेजने में असमर्त है तो इसलिए इसकी जब्यदारी पूरी तरह से अमरीका पे जाती है इरान के इसके कोई कसूर नहीं है यह पूरा जो डील है इसको जेसी पी ओ के नाम से फिर जाना जाता है इसमें अमेरिका के साथ कुछ और देश भी सामिल होते है तो इस पे और जो देश सामिल है इसको पी फाइफ कहते है सिक्यूरिटी काउंसिल के पाँच देश जो है यह शामिल है जो अमरीका के लावा फ् उच्छा और चीन भी इसमें शामिल है कंद है तो यह आपके जर्मनी सिक्यूरिटी कॉझसल की पाँच में नहीं है पर यह भी इस डियाँ में है इसलिए छे देश बंते पाइव सिक्यूरिटी के मेंबर पाँच प्लस जर्मनी और दूसरी तरफ इरान है तो एक हिसाब से इस साथ देशों के बीच में सम यह एग्रिमेंट है और इस साथ देशों में एक इरान है छे दूसरे देश है और छे दूसरे देशों में एक अमरीका है तीन यूरपियन यूनियन रूसा चीन यह आपके शहद देश है तो यह security council की इसमें भूमिका क्या होती है इस पर भी आपने अपने लेख में कुछ लेख किया है तो यह क्या भूमिका उनकी कैसे है देखें कोई भी international agreement जो होता है खास तोर से इस ऐसे agreement security council के पास क्यों आता है क्योंकि पहले security council के sanctions भी इरान पे थे तो समझावता इसलिए जैसी PUA जैसे समझावता वो security council में भी रखा गया है वहाँ पर भी सम्मति दी गई है और United Nations Security Council की सम्मति की अगर हम देखते हैं इसकी भूमिका क्या है तो जो जित्ते देशों ने दसकत किया है United Nations की गठन पे जिस पे अमरीका भी शामिल है उस पे यह लिखा हुआ है उनकी इस agreement शामिल होने के लिए उस अपने देश में भी कुछ act पारित करते हैं तो उसमें United Nations की Security Council की एहमियत इस तरह से आती है कि वहां जो पास करते हैं जो पास होती है उसकी ट्रीटी का दर्जा दिया जाता है जो फाइनेंशियल रेस्टिक्शन को पूरत जो फाइनेंशियल जो सेंक्शन लगते हैं इसके जग़ा पर इंस्टेक्स जैसे जो चीज़े लाई गई हैं जिसका आप अपनी लेख मुझा यह अब देखिए अलग चीज है अंतराष्टियस तर पे उसकी एक सुफ्ट एक सिस्टम है जिसके जरीए वह ट्रांजक्शन होती है और वह पहले सुफ्ट के अंदर अगर जाता था तो वह डॉलर के साथ लिग करके ट्रांजक्शन होती थी रुपया डॉलर के लिए किता मिलेगा, इरानी जो भी उनका करिंसी है, वो डॉलर के गेस्ट में उसका किता भाव है, उस हिसाब से ट्रांजैक्शन होता है, वे स्विफ्ट सिस्टम ट्रांजैक्शन के दुनिया में हर जगर पे चलता है, हमारी भी जो बैंक टू बैंक ट्र स्विफ्ट के अंदर होता है, स्विफ्ट अमरिका अपने कानुन के तहद ले लिया है, अर यह कहता है कि स्विफ्ट की जो भी ट्रांजैक्शन होगा, अगर अमरिका उस देश पर सैंक्शन लगाए है, तो स्विफ्ट बें यह नहीं हो सकता, तो इसलिए एक उल्टर eccentric के उसके लिए जरीया बनाने की जरुरत है अगर आप अमरीकान सैंक्शन को स्वीकार नहीं करोगे तो येरोपियन देशों ने कहा कि ठीक है हम इंस्टेक्स करके एक ट्रांजैक्शन सिस्टेम बनाएंगे स्विफ्ट की जगह पे जिसके जरीये हम इरान के माल के खरीदना लिए लिए पर हकीधितायरीका के सैंक्शन स्विफ्ट ट्रांजैक्शन्स पे नहीं है किसी भी मुलख अगर कोई भी कंपनी वह ऐसे चीज़े खरिदता है या इरान को बेचता है ईरान के तेल खरीदना यह तो बेचना है तो उस पर सैंक्शन अमरीका के लग जाता है और इरान के तेल खरीद रहेते 205 के पहले, उनपर सैंक्शन्स की धंकी दी गई थी, था यह जो सैंक्शन्स का खत्रा है, तो इसके वजह से transaction सिस्टम मौझूद होने के भावजूद भी उसके जरीये कोई transaction नहीं हो पा रहा है, क्योंकि European Union की कोई भी कारोबार करने वाले company वो अपना कोई भी सामान बेचना या खरीदना इसके लिए इरान के साथ समझाता करने या कारोबार करने के लिए तयार नहीं है इसलिए तयार नहीं है कि एक transaction तो हो जाएगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है पर कोई भी अमरीका अम अमरीकन टेक्नालोजी की प्रॉडक्स को देखते हुए वो उस मार्केट से अपने आपको काटने की स्थिती में नहीं है तो इंस्टेक्स एक हिसाब से फेल किया है और सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि यह जो दूसरे मुल्क है दुनिया में जिन्होंने कहा था जैसी प वो भी बंद कर दिया उसमें हिंदुस्तान भी शामिल है तो यह देखते हुए इरान के सामने चारा बहुत कम है और इसी लिए इरान अब कह रहा है कि हम जेसी पूए को हम अब्जर्व नहीं करेंगे बलकि हम सोचेंगे हम अपना देश की जो लक्ष है जो हमारे देश के जो क्या कहते हैं इंटरिस्ट है उसको हम कैसे बरकर रख पाएं इस हालात में क्या कहते हैं कि अमेरिका जब डील से हटता है और देख भी रहा है कि यहां पे सारी की सारी कारवाईयां उसी की तरफ से हो रही है आगे उसी की तरफ से बढ़ा जा रहा है तो जो दूसरे दे क्यों इसमें मुह नहीं खोल रहे हैं या तो कुछ कारवाई क्यों नहीं कर रहे हैं क्योंकि ट्रम्प का नजरिया तो कुछ यह है कि चित भी मेरी पट भी मेरी क्योंकि यह कह रहा है हम इरान के यह सचुक्ति को नहीं मानते हैं हम जो एग्रिमेंट किये थे उबावा ने किय बहुत खराब है हम इसे निकल गए पर ये भी कह रहे है कि एरान कैसे निकल गया क्योंकि एरान तो तीन सो केजी से जादा चला गया और ये भी कह रहे है कि तो बाम बनाने की प्रक्षिया में जार लगा रहा तो तीन सो केजी से बाम नहीं बनता क्योंकि वो दस हजार केजी स भी बॉम नहीं बनाया था एरान तो तीन सो केजी बहुत मामूली से अमाउंट है तो ये एक सिर्फ मनगडलत एक तजवीर पेश करने के कोशिश कर रहे है जंग के अब आब और हवा को बढ़ाने के लिए इसमें और कुछ नहीं है दूसरे देशों का खत्रा जो उनको सोचना चाहिए ये है कि अगर सच्पुच जंग का इस तरह के माहौल बनता है और सच्पुच इरान और अ के एर स्पेस पे घुज़गिया था इरान ने उसको गिराय नहीं पर गुज़गिया था गिरा सकता था ये भी हो सकता है कि एरान अपने जो दोस्त शक्तियां है होोती साय येमेन में जो कि इस वाक्त सावधिय ब्रे उनको आटाक कियं हैं उस पे चल रहा है तो उनको हातियारों से लेज कर दे ताकि साओधी ऑइल इंस्टिलेशन पे आक्रमंट करें वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स पे आक्रमंट करें ये भी हो सकता है कि किसी भी कारण से अगर जंग हो जाता है तो हॉर्बुस की जो खाड़ी है स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्बुस है उससे बीस प्रतिशत दुनिया की तेल वहां से जाता जाता होता है वो अगर बंद हो जाता है तो चार या पांच मुलकों के लिए तो शामत आ जाएगी एक हिंदुस्तान दूसरा उसमें चीन तीसरा जपान चौथा तर्की तो इन मुलकों पे एक बहुत ब बड़ा खत्रा पैदा हो जाएगा तेल के दाम बहुत बढ़ जाएगा तेल इतने मात्रा में मुलना जल्दी मुश्किल है और जंग में इरान घोशना कर चुका है अगर इरान के उपर हमला होता है तो वेस्ट यॉरप वेस्ट एशिया की जितने तेल की वहां पर इस्ट् होता है कि शान्ती के लिए वो काम करें और ऐसे स्थिती पैदा न होने दे पर आज के दिन पे दुखत बाद ही है कि इस तरह के पहल कदमी करने के लिए कोई तयार नहीं है लगता है बिल्ली की गले में घंटी बांजने के लिए किसी की इस वक्त हिम्मत नहीं पड़ रही ह क्योंकि अमरीका एक हिसाब से एक रोग देश बन रहा है जो किसी इंटरनाशनल किसी भी जिसको कहते हैं नियम को पालन करने के लिए तयार नहीं है अब यहीं से देखा जाए तब यह अंतिम सवाल है कि यहां तक तो बाते पहुँच गई है कि अपने प्रभुत्व को बचाने के लिए इरान भी एकदम आगे आ रहा है तब आगे कि क्या इस्थिती हो सकते हैं देखी इरान प्रभुत्व के लिए नहीं अपने देश को बचा है और अमरीका अपना प्रभुत्व को इरान पे थोपने के लिए पूरी दुनिया पे थोपने थोपने के लिए वो कोशिश कर रहा है और इसको अंतराष्ट्रिय स्तर पे इंट्रनाशनल लौ के मुताबिक इंतरनाशनल अंतराष्ट्रे कानून के मुताबिक एक्चुली एकनॉमिक वार है ठीक है ना एकनॉमिक जंग है और जो कि किसी और जंग के तुलणा में उसी वही एक क्या कहते है उसका वही भार होता है आप किसी की देश पर वार करते हो तो उसको धंस कर सकते हो उसको हो जाएगी इसलिए इस इन एक्ट ओव एकनॉमिक वार जिसे कहते हैं अंतराष्ट्रिय स्तर पे इस पे इंटरनाशनल कोर्ड भी पहले पहले बात कर चुकी है यह एक्चुली इस यह इलीगल है अंतराष्ट्रिय स्तर पे पर यह तो बहुत दिन पुरानी बात है कि अमरी कि उसकी आज़ादी है तो यह तो एक अनोखी क्या कहते है हकीकत हमारे सामने है कि एक मुल्क अंतराष्ट्रिय कानून को नहीं मानता और दूसरों को कहता अगर नहीं मानोगे तो हम अंतराष्ट्रिय कानून के बाग बाहर भी आप पर आक्रमान कर सकते है शुक्रिया प्र सकते हैं सोचिएगा शुक्रिया आप देखते हैं न्यूज क्लिक